तो दोस्तों वाटर और अम्यूजमेंट पार्क का मज़ा वो भी सिर्फ 800 रुबे में है जुरासिक वार्क में कुछ नहीं चलते हैं जुरासिक पार्क के अंदर इस वीडियो में जुरासिक पार्क से रिलेटेड सब भी जान करी हैं जैसे कि टिकेट्स टाइमिंग और कौन-कौन सी राइड यहां पर अवेलेवल हैं और यहां का मैन अट्रेक्शन वेव पूल इसका विजिट करना तो सबसे पहले बनता है यहां के वाटर पार्क में कर सकते हैं डाइनसौर की थीम वाला यह पार्क जहां पर बच्चों के लिए पूल कार्निवल जैसी राइड और गो-कार्ट का ट्रेक भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा और इवनिंग में आप यहां के टर्मिनल सी को भी इंजॉय कर सकते हैं जो की देखने में काफ अगर आप वीकेंड पर आते हैं तो यहां पर वोर्फ रिकेट आपको थाव्याटो भी सबड़ेगा वाटर और अम्यूजमेंट पार्क के टैमिंग में आदे गंटे का डिफरेंस है बट उपन दोनों के दोनों 10-30 पर ही होते हैं सामने ही टिकेट काउंटर है जहां से होता है भारक खाना एलाओ नहीं है तो यहां पर भी आसा ही है तो वाटर पार्क की थीम के हनुसारी काफी सारे डाइनोसोर्स आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएंगे और यह है बच्चों का मोस्ट फैवरेट हलक तो यहां पर लोकर कॉस्ट्यूम और ट्यूब्स अपनी जरुद्ट के हिसाब से यहां पर पर्चेस कर सकते हैं तो अब एक्स्प्लोर करते हैं यहां की सभी राइड्स को कि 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 क करुंग यहां कि तो कि क हमादे इड़ा हुआ वाल जड़ा हुआ आए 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 वाटर पार्क को एक्स्प्रोर करने के बाद अब आ रही है यहां के अम्यूजमेंट पार्क की और अम्यूजमेंट पार्क में हमने सबसे पहले यहां के बंप कार की राइड की अभी जो सेकंड राइड आप देख रहे हैं इसका नम है फ्रीस भी राइड और इसमें 14 येर से कम के बच्चों का अलाउट नहीं है कभी मैज़दार राइड है भी तो फ्रेंट्स ये होर्स राइड है जिसमें 3-8 साल तक के बच्चे ही एलाउट है और ये वाली चेर पर एडेल्स बैठ सकते हैं जुरासिक पार्क के अम्यूजमेंट पार्क की ये जो राइड है समसे बड़ी राइड है और इसका नाम है जाएंट वील काफी जबड़ा स्राइड है ये भी आप यहां चाहें तो फ्री और कोष्ट देशी जादूगार का मैजिक सो भी देख सकते हैं आप यहां पर गो कार्टिंग के सौक को भी पूरा कर सकते हैं बट इसका 100 उपीस चार्ज किया जाता है और एक राउंड आपको गुमाते हैं कंप्लीट जुरासिक पार्क को विजिट करने के बाद टर्मिनल सी में विजिट करना तो बनता है और यहां पर आप काफी तरह के डाक्स को देख सकते हैं जो यहां पर टहल रही हैं कि डाक्स के साथ आपको यहां पर रैबिट भी देखने के लिए मिल जाएंगे जो काफी बड़ी संक्या में पैल रहे हैं तो फ्रेंट्स यह है मेरे सामने टर्मिनल सी का रेश्टोरेंट यहां पर आप लंच यह डिनर कर सकते हैं और यह है यहां का एक कॉक्पिट जिसे एक बैतरी इसा ड्याइन दिया गया है उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपको अच्छी लगे होगी और ऐसी मैजदार वीडियो के लिए सब्सक्राब करने में बोलें